तो एपी को प्रोसेस करेंगे और एपी में हमने बहुत अच्छी तरीके से एनथ टर्म को फाइंड आउट करने के लिए सीख चुके हैं और बहुत अच्छी तरीके से हमने लास्ट टर्म को फाइंड आउट करने के लिए सीख चुके हैं और बहुत अच्छी तरीके से हमने फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस भी फाइंड आउट करने के लिए सीख चुके हैं और एपी हमें कैसे बनाना है ये भी हमने सीख चुके हैं। अब हम कुछ डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन लेके आए हैं, ठीक है, और इस टाइप के क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में आते हैं। उसके बाद में हम बोर्ड के क्वेश्चन करवाएंगे जो काफ़ी टाइम्स क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, उसको भी देखेंगे। सबसे पहले हम पैटर्न को फॉलो कर लेते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, the sixth and seventeen term of an A P are nineteen and forty one. A P के जो सिक्स्थ टर्म है और सेवनटीन टर्म है उसकी एपी आपको गिवन है नाइनटीन और forty one respectively. Find the fourteenth terms, आपको फोर्टीन टर्म फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन हम कैसे सोल्यूशन करेंगे ये देखिएगा। इस पे भी बेस्ड हम दो तीन क्वेश्चन को लगाएंगे ताकि कंसेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। तो जो जो गिवन है सबसे पहले हम उसे कॉपी करते हैं। तो सॉल्यूशन सिक्स्थ टर्म है, ठीक है। सिक्स्थ टर्म का मतलब है ए सिक्स इक्वल टू आपके पास में गिवन है नाइनटीन और A seventeen equal to given है आपके पास फोर्टी वन। अब मैं बताता हूं, ठीक है। अगर आप ए सिक्स में आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप फॉर्मूला जानते हो ना कि A N equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो जहां जहां एन है वहां पे आप रखिए कितनी, सिक्स्थ। सिक्स्थ का मतलब है कि वो एन टर्म की पोजीशन को बता रहा है, ठीक है। तो यहां रखेंगे तो A six equal to A plus six minus one into D मिलेगा। तो A six equal to A plus five D. इसका मतलब यह हुआ कि A six A six equal to होता है ए प्लस फाइव डी, ठीक है। और इसकी वैल्यू हमें गिवन है तो हम इसे लिखेंगे सिक्स टर्म को ए प्लस फाइव डी, ठीक है, equal to A six. A plus five D equal to A six की वैल्यूज कितनी है तो नाइनटीन है। ये बन गया एक इक्वेशन हमारा यहां से, ठीक है। ए सेवनटीन भी हम इसी तरह से फाइंड आउट करते हैं। तो ए सेवनटीन जहां जहां पे आपके एन है वहां पे आप सेवनटीन को पुट करें तो A plus seventeen minus one into D, तो ए प्लस सेवनटीन है आपके पास में फोर्टी वन, ठीक है, तो ये सिक्सटीन डी मिलेगा, ठीक है। यानी कि सेवनटीन है तो आप डायरेक्ट वन सब्ट्रैक्ट करके यानी कम करके आप लिख दें। जैसे सेवनटीन है तो ए प्लस सिक्सटीन डी लिख दें, फोर्टी है तो A plus thirty nine D लिख दें, और फिफ्टी है तो A plus forty nine D लिख दें, ठीक है, डायरेक्ट लिखा करें। तो दूसरा इक्वेशन मिलेगा a plus sixteen d equal to forty one, ठीक है। जब ये दो इक्वेशन हमें मिल गया तो बहुत इजी से हम सोल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। तो solving equation one and two, ठीक है, इक्वेशन वन और टू को लेकर हम सॉल्व करेंगे तो a plus five d equal to nineteen और a plus sixteen d equal to forty one, ये इक्वेशन वन और ये इक्वेशन टू, ठीक है। अब यहां से ध्यान दीजिए, हम साइन कन्वेंशन को चेंज करेंगे, ठीक है, जो प्लस वो माइनस, ठीक है। और एक बात और याद रहे कि साइन कन्वेंशन जो हम चेंज करते हैं वो नीचे वाले टर्म को हम चेंज करते हैं, तो ये प्लस है तो माइनस, ये प्लस तो माइनस, ये प्लस तो माइनस, ये कैंसिल आउट होगा, ठीक है। अब सिक्सटीन में, अब देखिए इस साइन का कोई मतलब नहीं है, इस साइन का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, उसको हमने कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, माइनस में। तो सिक्सटीन में फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपके पास में मिलेगा इलेवन माइनस इलेवन डी, ठीक। और फोर्टी वन में नाइनटीन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको यहां से मिलेगा माइनस ट्वेंटी टू। सब्ट्रैक्ट करके देख लेते हैं, फोर्टी वन और नाइनटीन है ना, तो इलेवन में नाइन टू, ठीक है, सही है। तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, तो d equal to twenty two upon eleven. देखिए मल्टीप्लाई में इलेवन है, आप राइट पे शिफ्ट करेंगे तो डिवाइड में पहुंचेगा, तो इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, तो d equal to twenty two. अब d की वैल्यू हम पुट कर देंगे इक्वेशन वन या तो इक्वेशन टू में, जिसमें आपको बेहतर लगे। तो putting the value of d in equation one, ठीक है, इक्वेशन वन में हम पुट करते हैं तो a plus five d equal to nineteen, हमें a की वैल्यू चाहिए तो a equal to nineteen minus five d, ठीक है, तो a equal to nineteen minus five into d के प्लेस पे टू, तो nineteen minus ten a equal to, ठीक है, तो a equal to यहाँ से जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें मिलेगा नाइन। जब आपको a और d पता चल गया है, ठीक है, तो आपको यहाँ से फोर्टीन्थ टर्म फाइंड आउट करनी है, तो करते हैं फोर्टीन टर्म फाइंड आउट।
तो देखिए मैं क्या करूंगा, मैं डायरेक्ट करूंगा, ठीक है, और ए एन वाली वैल्यू को नहीं पुट करूंगा। अगर आप करना चाहें तो कर दे, ऐसी कोई बात नहीं है। चलिए उसी को कर देते हैं। तो a n equal to a plus n minus one into d होता है, ठीक है। हमें फोर्टीन टर्म चाहिए, फोर्टी, तो फोर्टी जहाँ एन है वहाँ फोर्टी रख दिया, ए की वैल्यू नाइन प्लस तो फोर्टी माइनस वन और डी है हमारे पास टू, ठीक है, तो a forty equal to nine plus, ठीक है, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो thirty nine into two, nine plus, इसको मल्टीप्लाई करेंगे नाइन टू ज़ा एटीन, ठीक है, और थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स और वन सेवन, इसको ऐड करेंगे तो एट और नाइन सेवनटीन, कैरी वन, ठीक है, एट और वन सॉरी सेवन और वन एट, एट्टी सेवन, तो ए फोर्टी की वैल्यू आ गई हमारे पास एट्टी सेवन, ठीक है। कॉपी कीजिए। क्वेश्चन टू की तरफ बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन टू है, the tenth and eighteen term of an A P are forty one and seventy three. Tenth term और एटीन टर्म की एपी हमारे पास में गिवन है फोर्टी वन और seventy three respectively. Find the twenty six term, आपको twenty six term find out करनी है। तो जिस तरीके से अभी हमने क्वेश्चन फर्स्ट का सॉल्यूशन किया बिल्कुल वैसे ही हम इसका भी सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है। तो करते हैं। तो आपके पास में गिवन है a ten equal to forty one और ए एटीन इक्वल टू आपके पास गिवन है सेवेंटी थ्री। मैंने अभी आपको बताया कि कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन हो, ठीक है, ए टेन है तो आप डायरेक्ट लिखें कि a ten equal to a plus nine d, ठीक है, और ए एटीन है तो इसको डायरेक्ट लिखें। अच्छा ए टेन की वैल्यू गिवन है ना forty one equal to a plus nine d, और जैसे ही आपका इक्वेशन बनता है उसके बाद में उसे आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। सॉल्व करने के बाद में वहां से आप ए डी की वैल्यू आप फाइंड आउट कर लेंगे, उसके बाद में फिर उसकी वैल्यू आप इक्वेशन वन या टू में पुट करेंगे, ठीक है, पुट करेंगे, वहां से आपको ए पता चल जाएगा। उसके बाद में आपको आना है ट्वेंटी सिक्स पे, ठीक है, तो ट्वेंटी सिक्स वाले आप डायरेक्ट कर सकते हैं, a twenty six equal to क्या होता है a plus twenty five d, ठीक है।
A n equal to a plus n minus one into d की फॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, हालांकि वहीं से ये आता है, ठीक है, आता तो वहीं से है, लेकिन आप डायरेक्ट लिख दें, कोई सी प्रॉब्लम नहीं है, एग्जाम में मार्क्स नहीं कटते हैं, ठीक है। तो करते हैं a ten equal to a plus nine d, a ten की value forty one equal to a plus nine d, ठीक है। इसको हम अरेंज करके लिखते हैं तो a plus nine d equal to forty one equation one, ठीक है। A eighteen equal to a plus seventeen d, direct लिखा हूं मैं, और सेवेंटी थ्री, तो ए प्लस सेवनटीन डी, हम इसको अरेंजमेंट करके लिखेंगे तो a plus seventeen d equal to seventy three, ठीक है। हमें फाइंड आउट करनी है a twenty six equal to a plus twenty five d, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं पहले ये दोनों इक्वेशन को, ठीक है। तो solving equation one and two, a plus nine d equal to forty one और a plus seventeen d equal to seventy three. उसके बाद में आपका स्टेप होगा साइन कन्वेंशन को चेंज करना, ठीक है। तो जो प्लस है उसे माइनस करना है, तो माइनस माइनस माइनस, यहां से ए कैंसिल आउट हो जाएगा। सेवनटीन में जब आप नाइन को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको मिलेगा माइनस एट डी, ठीक है, क्योंकि माइनस सेवनटीन की साइन लिखी जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में यहाँ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको मिलेगा टू, ठीक है, और थ्री आने की माइनस थर्टी टू, तो माइनस से माइनस कैंसिल आउट कर देंगे आप, तो d equal to thirty two divided by eight, eight one जा एट और एट फोर जा एट फोर जा थर्टी टू, ठीक है। तो d equal to four हमें पता चल गया। अब d की वैल्यू हम पुट कर देंगे इक्वेशन वन में, ठीक है। तो लिखेंगे कि putting the value of d in equation one, a plus nine d equal to forty one, a की वैल्यू चाहिए, ठीक है, a को आप यहीं रखें, नाइन डी को उधर लेके जाएं, तो forty one minus nine d, d की वैल्यू आपको पता है, तो a equal to forty one minus nine into d की वैल्यू है फोर, ठीक है, तो forty one minus thirty six, ठीक है, तो a equal to five मिल जाएगा हमें, ठीक।
जब a और d की वैल्यू हमें पता चल गया तो अब हमें फाइंड आउट करना है ए ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। Now now A twenty six equal to A है आपके पास में five plus twenty five into और d की वैल्यू है आपके पास में फोर, ठीक है। तो फाइव प्लस इसको मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी फाइव को फोर से तो आपको मिलेगा हंड्रेड, तो हंड्रेड लिख दिया मैंने, ठीक है। ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा वन हंड्रेड फाइव। तो ए ट्वेंटी सिक्स की जो वैल्यू है वो है वन हंड्रेड फाइव और यही हमें फाइंड आउट करनी थी, ठीक है। कॉपी कीजिए, एक क्वेश्चन और देखते हैं। तो क्वेश्चन थ्री देखते हैं। देखिए क्वेश्चन थ्री है, find thirty one term of an A P whose eleventh term is thirty eight and sixteen term is seventy three. आपको फाइंड आउट करना है थर्टी वन टर्म, जबकि आपके पास में इलेवेंथ टर्म जो है वो थर्टी एट है और सिक्सटीन टर्म है वो आपका सेवेंटी थ्री है, ठीक है। तो करते हैं इसका सॉल्यूशन, बिल्कुल वैसे ही करेंगे हम, ठीक है। तो डायरेक्ट में लिखूं A eleven equal to A plus ten D, eleven की वैल्यू है आपके पास थर्टी एट, तो A plus ten D equation one, इसे बॉक्स में बंद करते हैं, ठीक है। A sixteen equal to A sixteen equal to A plus fifteen D, A sixteen की वैल्यू कितनी है seventy three equal to A plus fifteen D equation two ये है आपका। और आपको फाइंड आउट करनी है, आपको फाइंड आउट करनी है यहाँ से थर्टी वन टर्म, ठीक है। तो हमें निकालना है A thirty one equal to A plus thirty D, ठीक है, ये हमें फाइंड करनी है, ठीक है। Solving equation one and two, solving equation one and two, तो A plus ten D equal to thirty eight, A plus fifteen D equal to seventy three, ठीक है। तो साइन कन्वेंशन आप चेंज करेंगे, माइनस माइनस माइनस, ये कैंसिल आउट होगा, ठीक है। तो यहाँ से माइनस फाइव डी आपके बचेंगे, टेन में फिफ्टीन सब्ट्रैक्ट यानी फिफ्टीन में टेन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो, ठीक है। इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है तो इसलिए मैंने माइनस की साइन लगाया के रखा है, ठीक है। अब इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं तो फाइव, ठीक है, और थ्री यानी कि माइनस थर्टी फाइव, ये कैंसिल आउट होगा माइनस से माइनस, ठीक है। तो D equal to thirty five upon five, five one जा फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, तो d equal to seven. अब d की वैल्यू इक्वेशन वन या टू में जिसमें आपको रखना है उसमें रखते हैं, Putting the value of d in equation one, one में रखेंगे तो a plus ten d equal to thirty eight, ठीक है, तो a equal to thirty eight minus ten d, तो a equal to thirty eight minus ten और d की वैल्यू है सेवन, ठीक है, तो a equal to thirty eight minus seventy, तो a equal to subtract करेंगे तो टू, ठीक है, और थ्री यानी कि माइनस थर्टी टू। A और D की वैल्यू जब आपको पता चल गया है उसके बाद में आप बहुत इजी से thirty one term find out कर सकते हैं। तो करते हैं, A thirty one equal to minus thirty two plus thirty into D की वैल्यू है सेवन, तो A thirty one equal to minus thirty two plus two hundred ten, ठीक है, सेवन थ्री ज़ीरो ट्वेंटी वन, ठीक। अब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू हंड्रेड टेन में से हम करेंगे थर्टी टू को, ठीक है, वन कैरी दे देंगे इसे, तो टेन में टू एट, ट्वेंटी में three seventy, one seventy eight, तो A thirty one equal to one hundred seventy eight, और यही हमें फाइंड आउट करनी थी, ठीक है। तो कॉपी कीजिए, आज हम यही रखेंगे।